नमस्कार किसान साथियों, मैं आपका अपने चैनल में हार्दिक स्वागत करता हूँ। किसान साथियों, आज मैं आपको अपने ही खेत के पेड़ दिखाऊंगा जो एक साल आठ महीने के हो चुके हैं। और इसकी वैरायटी की अगर बात करूं मैं तो किसान साथियों 109 वैरायटी विमको की है, जो सबसे ज़्यादा हम 109 वैरायटी ही लगाते हैं। और आज मैं आपको दिखाऊंगा कि एक साल के पेड़, इनका साइज़ कितना हो चुका है एक साल आठ महीने के। किसान साथियों 20 प्लस कुछ पेड़ हैं, सौ डेढ़ सौ पेड़ ऐसे हो चुके हैं इस एक एकड़ में किसान साथियों, जो 21-22 इंच के पेड़ हो चुके हैं। और एवरेज अगर साइज़ की बात करूं तो किसान साथियों साढ़े उन्नीस बीस, साढ़े उन्नीस बीस इंच के इसमें पेड़, आप उन्नीस इंच के ही पेड़ लगा लो, एक साल आठ महीने के पेड़। अगर अगर मैं इनकी आपकी हाइट की बात करूं, देखिए किसान साथियों हमने इनकी जंगाई भी शुरू करवा दी है, अब करवाई है कल, यानी कि सितंबर ख़त्म हो चुका है आज उनतीस तारीख से। कल से इसमें हमने जो पेड़ों की टहनियों की जंगाई करवाई है उनतीस सितंबर से। ये देखिए इनकी टहनियाँ भी अभी खेत में आप कटी हुई देख रहे होंगे, टहनियाँ काफ़ी भारी हो चुकी थी। पेड़ का साइज भी आप चेक कर सकते हैं, उम्मीद से ज़्यादा ग्रोथ कर चुके थे पेड़। इतना तो हमने भी नहीं सोचा था कि इतना पेड़ होगा, इतना साइज इन पेड़ों का होगा किसान साथियों। इसमें जो अगर मैं अपने खाद की बात करूं तो किसान साथियों हमने इसमें बरसात के महीने में इसमें हमने डाली थी डीएपी डाली थी किसान साथियों, पोटाश डाली थी, और जो केंचुआ खाद होता है वर्मी कंपोस्ट, वो मिक्स करके हमने सारी इसमें डोज दी थी। जो हम डोज आपको बताते हैं वही हम अपने खेत में डालते हैं। और इसकी ज़मीन की बात करूं किसान साथियों, अगर मैं ज़मीन भी ये बड़ी ताकतवर ज़मीन है, चिकनी मिट्टी, आप चिकनी मिट्टी के खेत हैं किसान साथियों ये, <clears throat> लेकिन ये थोड़े ऊंचे लेवल के खेत है किसान साथियों, इसलिए इनमें पेड़ गिरने का कोई ख़तरा नहीं है। इसलिए हम वैरायटी भी एक सौ नौ इसीलिए लगाते हैं, क्योंकि अगर हम और वैरायटी की एक सौ ग्यारह, एक सौ बारह की तुलना में अगर बात करें वो हमारे यहाँ पर कम लगती है, इसलिए हम उनको लगाते भी नहीं हैं। लेकिन उसी की टक्कर की किसान साथियों वैरायटी है, वो नए क्लोन आए, थोड़े पुराने क्लोन हो चुके हैं। ये पहला क्लोन आया था विमको में एक सौ नौ का, एक सौ दस, एक सौ ग्यारह वाली वाली रेंज का। लेकिन अगर मैं <clears throat> एक सौ ग्यारह, एक सौ बारह की बात करूँ, वो वैरायटी अभी अच्छी है, एक दो पेड़ इसमें मिक्स है, लेकिन वो साइज़ इसी साइज़ के हो चुके हैं, रला मिला साइज़ है इनका, इससे कोई ज़्यादा ओवर का साइज़ नहीं है इसमें किसान साथियों। आप ये देखिए, अगर आप भी पेड़ लगाना चाहते हैं, अगर एक सौ नौ वैरायटी लगाना चाहते हैं तो ऊंचे लेवल के चिकनी मिट्टी के खेत में आप लगा सकते हैं। अगर मैं इसके गैप की बात करूं, लाइन से लाइन की और पेड़ से पेड़ की, तो किसान साथियों चौदह बाई चौदह पे ये पेड़ लगे हुए हैं। ये होता है हमको उचित दूरी पर लगाने का फ़ायदा भी मिलता है, जिससे हमारे खेत में धूप अच्छी पड़ती है, जड़ों को भी धूप अच्छी लगती है, बीमारी से भी पेड़ बचते हैं। आप देख रहे होंगे किसी भी पेड़ में कोई भी कीड़ा नहीं लगा हुआ है, क्योंकि हम जब भी पॉपुलरों में डोज देते हैं तो उसके साथ साथ हम इसमें कीटनाशक दवाई भी डालते हैं, चाहे डीमक की डालें चाहे कणसवे वाली डालें, लेकिन डालते ज़रूर हैं इसमें किसान साथियों। हमने अगर मैं आपको जो हमने इसमें कीटनाशक दवाई यूज़ की थी वो की थी हमने गन्ने की दवाई होती है किसान साथियों, जो काली कीड़ी होती है गन्ने के अंदर लगती है, उसकी दवाई होती है मार्कर वो सभी कीटों में पॉपुलर के काम करती है, वो हमने इसमें डाली है और रिज़ल्ट आपके सामने है, सारा का सारा प्लाट आप देख सकते हैं। कोई भी पेड़ ख़राब नहीं है, किसी भी पेड़ में कीड़ा नहीं है किसान साथियों, किसी एक भी पेड़ में कीड़ा नहीं है। उसका रीज़न यही है, अगर हम समय समय पर डोज के साथ कीटनाशक दवाई डालेंगे तो किसान साथियों हमारे पेड़ कीड़े से अगर और भी कोई इसमें जड़ों में भी लगता है, देखिए इसमें किसी वाइट ग्रैब वाली समस्या भी नहीं है, कोई पेड़ ख़राब भी नहीं है, न कोई पेड़ सूखा। आप इनके पत्ते देख सकते हैं, बिल्कुल हरे भरे पत्ते अभी तक इनके पड़े हैं। किसान साथियों ये फ़र्क होता है समय पर डोज देने का, लेकिन अगर हम समर अगर रेनिंग सीज़न वाली डोज है, अगर हम उसको अब देंगे तो उसका किसान साथियों कोई फ़ायदा नहीं होगा। तो <coughs> इसीलिए हम आपको वीडियो बनाकर जानकारी देते हैं कि भाई किसान जो पॉपुलर लगाएँ तीन चार साल अपने खेत के बॉन्ड भी करे पॉपुलर लगाकर, अगर वो अच्छे तैयार ना हो तो उसको लगाने का कोई फ़ायदा नहीं है। इसलिए हम अच्छी जानकारी आपको देते हैं और वही चीज़ें हम इनके अंदर, वही खाद हम आपको बताते हैं, वही खाद हम इनकी जड़ों में डालते हैं। तो किसान साथियों आपके सामने रिज़ल्ट है एक साल आठ महीने के पेड़। अगर कोई भाई ये भी बोलता हो कि हम झूठ बोल रहे हैं तो आप हमारे पास आकर आ सकते हैं, हम आपको लाइव डेमो भी दिखा सकते हैं अपने खेतों का, इनका बिल भी दिखाएंगे किसान साथियों। बिल के बिना हम कोई भी पेड़ नहीं लेते, क्योंकि अगर कोई पेड़ ख़राब निकलता है, मिक्स निकलता है, तो हम कम से कम बिल के थ्रू उस चीज़ को जाकर दिखा सकते हैं कि भाई 109 के पेड़ थे, 11 के निकल गए, 12 के निकल गए, तिरासी के आगे, अड़तालीस के आगे। तो इसलिए बिल के साथ हम अपना पूरा प्रूफ किसान साथियों हमारे पास, और झूठ बोल को हमको मिलना भी कुछ नहीं है, क्योंकि किसान साथियों हमारा एरिया ही पापुलरकीखेती का है, इसलिए हमको नॉलेज हो चुकी है। पहले हमने भी पेड़ लगाए थे, लगाते थे जो अच्छी वैरायटी के नहीं होते थे, पाँच पाँच छः छः सात सात साल में <coughs> तैयार होते थे। तो अब समय बदल चुका है किसान साथियों, टेक्निकल ज़माना आ चुका है, सभी के हाथ में मोबाइल है, देख देख कर किसान साथियों पता लग चुका है कौन सी वैरायटी अच्छी चल रही है, हमने भी लगानी शुरू की और रिज़ल्ट आपके सामने है। और जो डोज़ मैंने आपको इसमें बताई, आप वो डोज़ भी डाल सकते हैं, आपके पेड़ भी किसान साथियों ऐसे ही तैयार होंगे। तो आज की जानकारी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। नए साथियों से कहना चाहूँगा चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।